नूटन के सिर्फ गिरीती सेब लेकिन मेरे उपर दिरे ये तीन नारियल हम इस नारियल के अंदर से हम तेल भी निकाल सकते हैं हाँ इसे निकालना थोड़ा मुस्किल है अब तेल को निकालने के लिए से पहले हमें इसे अपने पाउरफुल हाथ से तोड़ना होगा अब इन्हें इनकी खोपड़ी से अलग करने के बाद इनको मिक्सी के अंदर अच्छे से पीसना होगा पीसने के बाद ये बिल्कुल दूद के जैसा हो गया हाँ हम इसका चाय भी बना सकते हैं लेकिन अभी इसे कपड़े से छानने के बाद फ्रिज में एक दिन के लिए हम रख देंगे अब एक दिन के बाद ये तेल बनने के लिए रेडी है हमें इस मलाय को पैन में तब तक गर्म करना है जब तक तेल बाहर ना निकले बहुत देर के बाद तेल बनकर रेडी हो चुका है इसे छननी की मदद से छानेंगे और हमारा प्योर कोकोनेट ओयल बन गया हाँ हम इसे बालों में लगाने के इलावा खा भी सकते हैं